नवस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियोज में तो चलिए बिहार के दस प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की और रुक करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर रेलवे में डायरेक्ट बहाली बिना परिक्षा मिल रहे है नौकरी अभी तुरंत करे अपलाए डियलेट की कोपियों से चार दिन में निकले एक लाक रुपईये आडिट के दौरान मामले का हुआ खुलासा 26 मार्ज को फिर भारत बंद का एलान क्रिसी कानोनों का होली का दहन करेंगे पप्पु यादव बिहार के सैकडों मुख्या के लिए बुरी खबर निती सरकार ने उठाया ये बड़ा कदम जानकर हैरान हो जाएंगे आप पटना में खेसारी और अक्छरा के प्रोग्राम में भारी बवाल, कायरक्राम छोड के भागे दोनों मौके पर पहुची पुलीस होली के पहले पटना वासियों को मिलेगी सौगात, आर ब्लॉक जीपियो फ्लाइओवर का उदगाटन 25 मार्ज को राज में दाखिल खारीज का जंजट खत्म, अब जमीन रजश्टी के साथ खुद हो जाएगा म्यूटेशन छुटिया रद होने पर PMCH में जबर्जस्त हंगामा, नर्सो नीकिया कारज बहिसकार विहार के ऐसे दो गाउं जहां कभी कोई केस मुकदमा नहीं हुआ है, कोई थाने और कचहरी नहीं गया परिक्षा में चोरी के लिए मास्ट को बना लिया मुबाईल, सिपाही भरती में सातिर नकलची कर कारणामा, पोल खुली तो भोचक के रह गया लोग अब खबरे विस्तार से जारी किया गया है, 17 मार्च 2021 से 16 अपरेल 2021 तक यानि कि एक महिना तक फॉर्म जमा कर सकते हैं, आविदन के लिए जनरल यानि कि सामयन वर्ग के उम्मिद्वारों को 170 रुपय आविदन सुल्क देना होगा, जबकि SCST और महिला उमिद्वारों को सिर्फ 70 रुपय देने उत्तर मैद रेलवे की ओर से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक, अपरेंटिस के इन पदो पर नौकरी पाने के लिए उमिद्वारों को किसी भी प्रकार की लिखित परिक्षा एवंग इंटर्व्यू नहीं देना होगा, बलकि 10 वी की मेरिट लिस्ट के आधार पर चैन क किया जाएगा, कैंडिडेट्स को किसी मायनता प्राप्त बोर्ड से 50 फिजदी अंकों के साथ 10 वी पास होना जरूरी है, ऐसा आपने भी सुना होगा कि मैट्रिक और इंटर की परिक्षा में पास करने के लिए स्टुडेंट कोपियों में नोट रखा करते हैं, इसमें कितन इसमेस्टर की कोपियों की जाच चल रही है, इस दोरान गनित की कोपियों से करीब एक लाख रुपईया कैस मिला है, एक सिक्षक ने तो रुपईये रखकर फेल चात्रों को पास कर दिया था, जो ओडिट के दोरान पकड़ में आई, जिसके बाद बिना जाचुई कोपिय गया तो उसमें से बहुत सारे नोट बरावद हुए, चार दिन में करीब एक लाख रुपई मिलने से ओडिट करने माले अधिकारी भी हैरान रह गये। और काले क्रिसी कानूनों की प्रतिया जलाकर होली का दहन करेंगे। इसके तहत 26 मार्च को सुबर 6 बजे से लेकर साम 6 बजे तक सभी दुकाने और अन व्यापारिक प्रतिष्ठान 12 गंटे बंद रहेंगे। के बाद 28 मार्च को धर्ना प्रदर्शन इस्थलो पर ही हुलिका दहन के दौरान तीनो क्रिसी कानूनों की प्रतिया जलाए जाएंगे। बिहार में पंचायत चुनाव होने वाले हैं। अमरीत लाल मिना ने इन अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी है कि कौन-कौन से मुख्या ने मार्च 2020 तक सभी ग्राम पंचायत के कारियों का ओडिट कराया है और किनों नहीं कराया है। पंचायत के कारियों का आडिट नहीं कराने वाले मुख्या का अयोग घोसित कर दिये जाएंगे यानि की विभाग ने साप किया है कि पंचायती राज अधिनियम के अनुसार आंकेचन समय पर करवाना अनिवार्ज है अगर कोई मुख्या इस कायर को नहीं करते हैं तो माना जाएगा कि वह सांग्वेधानिक दायत को निवाने में असफल है और ऐसा नहीं करने वाले मुख्या अयोग घोसित हो जाएंगे इस वक्त एक बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है जहां भोजपूरी के सुपरस्टार गायक और हीरो खेसारी लाल यादव और होट एक्ट्रेस में सुमार अक्षरा सिंग के कायर करम में जबरजस्त हंगामा हुआ है इस्थानिय लोगों ने जबरजस्त बवाल किया है सडक जाम और आगजनी की खबरे भी सामने आई है जिसके बद पटना पुलिस मौके पर पहुची और इस सिति को कंट्रोल में किया दरसल घटना राजदानी पटना के फतुहा थाना इलाके की है जहां छपाक वाटर पार्क में आयुजित बोजपूरी अभीनिता खिसारी लाल यादव और उनकी सहयोगी अक्षरा सिंग के कायर करम में भारी हंगामा हुआ है बताया जा रहा कि इस्थानिय लोगों ने काफी बावाल काटा है आक्रोसित लोगों ने फतुहा फोरलेन को जाम कर दिया और फोरलेन पर गाणियों की लंबी कतार लग गई आवागमन ठप पड़ गया और सड़क पर आगजनी होहला करने की बात सामने आई होली के पहले पटना वासियों को बड़ा तौफा मिलने जा रहा है पटना के आर ब्लॉक गोलंबर से जीपियो गोलंबर को जोडने वाला फ्लाइओबर बनकर तयार हो गया है और 25 मार्च को इसका उदगाटन किया जाएगा मुखमत्री नितीज कुमार 25 मार्च को फ्लाइओबर का उदगाटन करेंगे बिहार राज पुल निर्मान निगम की तरप से फ्लाइओबर का निर्मान कराया गया है पहले चरण में आर ब्लॉक रोटरी और सब्तमूर्ति से वीर्चन पटेल पत का निर्मान कारे पूरा कि मुखमत्री होली के पहले पटनावासियों को यहाँ बड़ा गिफ्ट देंगे राज में अब जमीन के खरीदारों को म्यूटेशन यानि के दाखिल खारीच के पचड़े में नहीं पढ़ना होगा राज सरकार ने ऐसी प्रक्रिया सुरू की है जिसके बाद अब जमीन की र रजिस्ट्री के बारे में पूरी जानकारी अपने आप सीयों के पास चली जाएगी अभी यहाँ सुईधा के वल उन्हीं खरीदारों को मिलेगी जो जमाबंदी दार से जमीन खरीदेंगे यानि यदि किसी ऐसे विक्रेता से जमीन खरीदेंगे जिनके नाम पर जमाबंद नहीं कराई गई है तो पुरानी विवस्ता से म्यूटेशन के लिए आविदन करना होगा राज सरकार ने इस नई विवस्ता के लिए अंचल कारियालाई को निवंधन कारियालाई से जोड़ दिया है इसके लिए सॉप्ट्वेर भी तैयार किया जा चुका है 31 मार्च को मंत्री रामसुरत राई इस योजना की सुरूआत करेंगे इस नई विवस्ता के सुरू होने से दाखिल खारीज को लेकर ना तो विभागया लापरवाही की सिकायते मिलेंगी और ना ही आम लोगों को बार-बार कारियालाई का चक्कर लगाना होगा बिहार में अचानक कुरोणा के बढ़ते मरीजों की संक्या को देखते हुए राज सरकार ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है सरकार ने सभी स्वास्तकर्मियों के छुट्टिया भी रद करने का फैसला लिया है इसी के खिलाब PMCH की नर्सों ने जमकर विरोध प्रदर्सन किया प्रदर्सन कारी नर्सों ने सुप्रिटेंडेड पर जमकर भडास निकाली नर्सों ने कहा कि पिछली बार सभी ने कुरोणा वरियर के रूप में काम करते हुए आम लोगों की सेवा की थी लेकिन उन्हें सब्ताहिक छुटी तक नहीं दीजा रही है इसी से परेशान होकर उन्हें विरोध प्रदर्सन करना पढ़ रहा है PMCH की नर्सों ने कारी का वहिसकार करते हुए अधिक्छक डॉक्टर आईएस ठाकुर के कारियाले का घिराव किया प्रदर्सन कर रहे नर्सों की मांग है कि उन्हें कम से कम जरूरी अवकास दिये जाने चाहिए बिहार में बेताहासा अपरादिक घटनाओं के बावजूद ऐसे भी लोग और बस्ती हैं जो मिसाल कायम कर रही है ऐसे दो गाव हैं जहां कोई भी केस मुकदमा नहीं हुआ है गाव का कोई आदमी थाने या कोट का चहरी नहीं गया है सुनने में ये अजुबा लगता है लेकिन बात सच है जी हां हम बात कर रहे हैं मधेपुरा के दो गावों की कहानी इस डौर में भी आपसी मेलजोल की मिसाल कायम करने वाली ये दोनों गावों मधेपुरा जिले के हैं मधेपुरा के धौलार प्रखन के धुरूपठ्टी और चौसा प्रखन के मधुरापूर गावों के लोग कभी केस मुकदमे के चकर में नहीं पड़े हैं आपस में विवाद होता है लेकिन गाउ के लोग ही एक साथ बैठकर उसे विवाद कर निप्टारा कर देते हैं। गाउ की बैठक में जिस दो आदेश दिया जाता है लोग उसे माल लेते हैं। मधेपुरा के इन दो गाउं में आपसी अवन चैन में पंचायत प्रतिनीधियों ने अहम रोल निभाया है। जिला प्रसासन ने समाज को नई दिशा दिखाने वाले गाउं के लोगों को सम्मानित किया है। मधेपुरा के जिला एवं सत्र नियाएदेश, जिला दिकारी और पुलिस अधिक्चग ने ग्रामीनों को प्रसास्ति पत्र दे कर सम्मानित किया है। कुरोना से बचाव के लिए लगाये जाने वाले मास्क को एक सातिर ने परिक्षा में नकल का जरिया बना लिया। परिक्षार्थी इतना सातिर था कि उसने मास्क को ही मुबाइल के माफिक यंत्रे में तब्दिल कर दिया था। परिक्षार्थी के पास से ऐसा मास्क पकड़ा गया जिसके हैरान करने वाला इलक्ट्रोनिक डिवाइस बना दिया गया था।